Petvet Town में दोस्तों आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम जानने वाले हैं intra mammary tube MAMAL-AZ के बारे में। पाँच ग्राम की दोस्तों ये ट्यूब आती है। पशु में मैस्टाइटिस होने पे कौन सी कंडीशन पे अपन चढ़ा सकते हैं, कितने दिन इसको थनों में अपन इंट्रा Mammary इसको चढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों इन सभी बातों के बारे में अपन डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को भी दबाएँ। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों MAMAL-AZ है, एलेम्बिक कंपनी की आती है और दोस्तों बहुत ही यूनिक साल्ट है। इसके अंदर दो तरह के एंटीबायोटिक होते हैं। इसके अंदर दोस्तों Azithromycin होता है और Neomycin Sulphate इसके अंदर होता है। Azithromycin की जहाँ तक बात करते हैं दोस्तों, इसके अंदर तीन सौ एम जी मिलता है और Neomycin है दो सौ पचास एम जी दोस्तों इसके अंदर मिलता है। और दोस्तों दोनों ही बहुत अच्छे एंटीबायोटिक है। पशुओं के अंदर एक तरह से सपोर्टिव थेरेपी है, माइकोप्लाज्मल मैस्टाइटिस हो जाता है वहाँ पे इसको यूज़ कर सकते हैं। क्लिनिकल मैस्टाइटिस है, सब क्लिनिकल मैस्टाइटिस है दोस्तों, वहाँ पे भी अपन यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों एक तरह से ब्रॉड स्पेक्ट्रम है और बैक्टीरियल एफिशिएंसी है, उस पर काम करता है। अब दोस्तों एक तरह से आपको सिंपल भाषा में बताऊं तो अगर पशु को मैस्टाइटिस हो जाता है, पशु के थन में अचानक से सूजन आ जाती है, दूध असामान्य दूध हो जाता है, दूध का कलर वो चेंज हो जाता है, कभी-कभी दूध के साथ जो पानी आने लग जाता है, दूध की जगह कुछ पानी आने लग जाता है, वहाँ पे अपन दोस्तों थनों में इस ट्यूब को चढ़ा सकते हैं। और फाइब्रिन के थक्के आते हैं, जब अपन दूध निकालते हैं तो दूध के साथ छिछड़े आते रहते हैं, फ्लैक्स आते रहते हैं दोस्तों, वहाँ पे अपन इसका यूज़ कर सकते हैं। थनों में सूजन है, लालिमा है, दर्द हो गया है किसी सी जो मैस्टाइटिस के कारण, तो दोस्तों वहाँ पे अपन इसका यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों कभी-कभी जो पशु का जो दूध है अचानक से कम हो जाता है, सब क्लिनिकल मैस्टाइटिस है, तो वहाँ पे एकदम से पशु का जो दूध उत्पादन कम हो जाएगा, तो दोस्तों वहाँ पे अपन MAMAL-AZ intra mammary tube का उपयोग कर सकते हैं। माइकोप्लाज्मल मैस्टाइटिस हो गया है, वहाँ पे भी अपन दोस्तों इसका उपयोग कर सकते हैं। कभी-कभी क्या है कि अचानक से मैस्टाइटिस होता है और अचानक से मैस्टाइटिस होता है दोस्तों, वहाँ पे अपन इसका उपयोग कर सकते हैं। और कभी-कभी तो क्या है कि पूरे जो चारों क्वार्टर है वहाँ पे पूरों में हो जाता है, चारों टीट में हो जाता है, और कभी-कभी एक क्वार्टर में होता है दोस्तों, वहाँ पे भी इसको उपयोग किया जा सकता है। तो दोस्तों कहने का मतलब है लगभग सभी प्रकार के जो थनैला रोग हैं, किसी भी प्रकार का सब क्लिनिकल है, क्लिनिकल है, माइकोप्लाज्मल मैस्टाइटिस है, तो दोस्तों वहाँ पे अपन इसको उपयोग कर सकते हैं। दोस्तों इसके अंदर अपने को पाँच ग्राम की एक सिरिंज मिलती है और साथ में इसके अंदर टीट प्लग अपने को इसके अंदर अपने को मिलता है। और दोस्तों अब बात करते हैं कि इसको अपन इंट्रा Mammary यूज़ कैसे करना होता है। दोस्तों MAMAL-AZ का उपयोग अपन जिस थन में मैस्टाइटिस हो गया है, चाहे वो एक क्वार्टर में हो, चाहे वो पूरे अडर में हो, चारों क्वार्टर में हो, तो दोस्तों वहाँ पे अपन इसका उपयोग कर सकते हैं। और जहाँ पे लगता है कि एक थन में मैस्टाइटिस हुआ है तो अपन वहाँ एक थन में ही इसका उपयोग करें, और जहाँ पे लगता है कि चारों थनों में, चारों क्वार्टर में हो गया है तो वहाँ पे अपन चारों में भी इसको चढ़ा सकते हैं, इंट्रा Mammary ट्यूब का अपन उपयोग कर सकते हैं। दोस्तों MAMAL-AZ intra mammary tube का उपयोग अपन बारह-बारह घंटे से अपन कर सकते हैं। कहने का मतलब है कि अपन दिन में दो बार कर सकते हैं। अपन एक सुबह जब दूध निकालते हैं तो पूरा जिस थन में इन्फेक्शन हुआ है, जिस थन में मैस्टाइटिस हुआ है, जिस क्वार्टर में, उसका जो दूध है पूरा निकाल लेना है। वहाँ पे अपन जो इस जो ट्यूब को है अंदर इंजेक्ट कर देना है और शाम को भी अपन इस ट्यूब को चढ़ा सकते हैं जिस थन में इन्फेक्शन हुआ है, जिस थन में मैस्टाइटिस हुआ है। तो दोस्तों अपन दिन में दो बार अपन इसका यूज़ कर सकते हैं, सुबह शाम। और दोस्तों तीन दिन तक अपन लगातार इसका उपयोग कर सकते हैं। जिन क्वार्टर में या चारों थनों में अगर इन्फेक्शन है तो अपन चारों थनों में इसको एक एक ट्यूब को चढ़ाएंगे, अगर एक में है तो अपन एक में इस जो इंट्रामेमरी ट्यूब को चढ़ाएंगे। दोस्तों MAMAL-AZ इंट्रामेमरी ट्यूब का अगर अपने को यूज़ कैसे करना है, अपन कभी अपने यूज़ नहीं की है, अपने को चढ़ाना कैसे होता है थन में, तो इसकी वीडियो मैंने एक बना रखी है अदर इंट्रामेमरी ट्यूब पे। तो कोई भी इंट्रामेमरी ट्यूब है अपन उस तरह से चढ़ा सकते हैं। तो उस वीडियो का जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ जाके आप देख सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये जानकारी कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।